नमस्कार भविश्यमानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविश्य, आपके राशी का भविश्य बताने के लिए आज भादरपद शुक्रपक्ष की नौमीति थी और सोमवार का दिन है नौमीति थी आज सुबा आठ बच कर 27 मिनट तक रहेगी उसके बाद दश्मीति थी लग जाएगी आज दो पहर पहले 11 बच कर 28 मिनट तक प्रीती योग रहेगा उसके बाद आईश्मान जोग लग जाएगा साथ ही आज रात आठ बच कर 6 मिनट तक मूल डखचत रहेगा इसके अलावा आज शीचंद नौमी है साथ ही आज शिक्षक दिवस और दशावतार रकबरत है आगे हम इसी पर विस्तिर चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका बर्स दे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरी जनिवर्स रही है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करें तो कितने बज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्ट की किस्मत का दर्वाला खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वासु शास्तर और सामुद्रिक शास्तर की आज कौन सी देशा होगी शुबह और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जो जिसके गनित पक्षने आकाशी एपिंडो के बीच बहने वाली इलेक्ट्रो माइग्रिटिक फील्ड के मूवमेंट को कल्कुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग आज सितंबर की दोपार एक बच कर च्छालीस मिनिट से रात नौ बच कर चार मिनिट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार सिध्य योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 11 सितंबर की सुबह 8 बच कर 2 मिनिट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनिट तक रहेगा इस करम में आईए आप चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्ट जाने के फेवरेवल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्ट सुबह 9 बच कर 44 मिनिट से शाम 7 बच कर 36 मिनिट तक रहेगा नया बिजने शुरू करने के लिए अच्छा मुहूर्ट नहीं है अब यह मुहूर्ट बारा अक्टूबर की सुभा 7 बच कर 19 मिनिट से दो पहर 2 बच कर 1 मिनिट तक रहेगा कांस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्ट नहीं है अब ये मुहूर्ट 8 सितंबर के सुभा 3 बच कर 33 मिनट से सुभा 9 बच कर 33 मिनट तक और एक बार फिर दो पहर पहले 11 बच कर 52 मिनट से दो पहर 2 बच कर 11 मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रियल इस्टिशूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्ट नहीं है अब ये मुहूर्ट 7 सितंबर के सुभा 3 बच कर 32 मिनट से सुभा 9 बच कर 37 मिनट तक और एक बार फिर दो पहर पहले 11 बच कर 56 मिनट से दो पहर 2 बच कर 6 मिनट तक रहेग च्छे बच कर 32 मिनट तक रहेगा जॉब जोइन करने के लिए अच्छा मुहूर्ट नहीं है अब ये मुहूर्ट 7 सितंबर की दो पहर पहले 11 बच कर 56 मिनट से शाम 6 बच कर 1 मिनट तक और एक बार फिर शाम 7 बच कर 28 मिनट से रात 9 बच कर 57 मिनट तक भी रहेगा मेडिकल टीट्मेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर तो सुबह 9 बच कर 44 मिनट से शाम 4 बच कर 26 मिनट तक और एक बार फिर शाम 6 बच कर 9 मिनट से रात 8 बच कर 35 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जूली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड कुछ शणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई विशुब कारी करने से सफलता नहीं मिलती आज शाम चार बच करूं तीस सिमय पर अशुब समय रहेगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मेश मितुन करक और कुम राशियां विशेश चूब से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस सवाएके बारा मिनिट पहले और बारा मिनिट बाद तक क काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में राहुकाल होगा सुबह साथ बचकर च्छतीस मिनट से सुबह लखनव सुबह साथ बचकर 22 मिनट से आठ बचकर 56 मिनट तक भोबाल साथ बचकर 37 मिनट से नो बचकर 11 मिनट तक कोलकाता सुबह छे बचकर 54 मिनट से आठ बचकर 28 मिनट तक अहमदाबाद सुबह साथ बचकर 57 मिनट से नो बचकर 30 मिनट तक और चे नई में रहुकाल होग आजबवा आजब साथ बचकर तीस मिनट से नौबचकर तीन मिनट तक यह था कुछ शेहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुब दिशा क्या है तो आज उंडिशा सम्वब और पूर्ध आज घर से निकल कर उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा में जाएए अगर आपको किसी और दिशा में यात्रा करनी हो तो घर के अंदर ही उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा की और साथ कदम चलिए फिर प्लॉक वैज घून कर अपने काम पर चले जाएए सारे दिन आपको शुभ यात्रा के शुभ पनिनाम मिलते ही रहेंगे यानि कि आपके तमाम काम बेना किसी विद्म बादा की पूरे होते रहेंगे और आएफ शुरू करते हैं सिलसला राशिफल का सबसे पहले बात रो करने में आप सक्षम होंगे धार में कामों में आपके रूची बढ़ेगी आप सक्संग सुन सकते हैं अचानक धनलाब हो सकता है आज माता जी खाने में नई डिश बनाएंगी आपका स्वास्तिय अच्छा रहेगा मार्केट से सामान खरीडते समय अपने वालेट का अपने नए बिजनेस को शुरू करने का मन बनाएंगे जिसमें आपके सहयोगी आपका सहयोग करेंगे आपके स्टार्ट अप को यूजर्स त्वारा अच्छी रिटिंग मिलेगी आज आफिस में सीनियर से किसी प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी लेंगे विद्याथी पिछले दूनों के छूटे काम को आज पूरा कर लेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम की समस्या से आज काफी हद तक आराम मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमर है पांच मिथोन राशे वालों आज आपका दिन बहतरीन रहेगा बिजनस में आज एक्सपर्ट की राय आपको काम करने का तरीका सिखाएगी आज आप अपने रिष्टे की एक नई शुरुआत करेंगे मूर्तिकला के कारोबारी आज अपने टार्गेट को पूरा कर लेंगे लेखक सेवाँ में कारेरत अफसर आज अपने काम में वेस्त रहेंगे आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नमबर है तीन करकराशे वालों आज आज आपके दिन की शुरुआत आपके परिवार के लिए नई खुश्या लाने वाला है आटो मॉबाइल का कारोबार कर रहे लोगों के सेल में इजाफा होगा स्पोर्स से जुड़े लोगों को अपना अभ्यास जारी रखना चाहिए बायो केमिकल इंजिरिंग कर रहे चात्र अपने सीनियर्स की मदद से प्रैटिकल पूरा करेंगे आईली खाना खाने से आपकी सेहत में उतार चड़ा होने की संभावना है अच्छा खाना खाईए रिष्टों में चल रही घलत फहमिया आज दूर होंगी आज के लिए आपका लखी करर है यलो और लखी नमबर है सेवन सिंग राशिवालों आज आपका दिन रोज की अपेक्षा अच्छा रहेगा आज दोस्त की सलाह से बिजनेश शुरू करने का मन बनाएंगे आपके दांपत जीवन में आपसी तालमेल बना रहेगा कन्फेक्शनरी के कारोबारी अपने बिजनस को बढ़ाने का विचार करेंगे डॉक्टर्स के लिए दिन बेहतरीन रहेगा आज सीनियर डॉक्टर की मदद मिलेगी शेयर मार्केट में आज आप धन इन्वेस्ट कर सकते हैं आपको लाब मिलेगा आज आप फिजूल के खर्चों से बचें आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नमबर है तीन करन्या राशी वालों आज आपका दिन खुश्यों से भरा रहने वाला है आज किसी दोस्त की मदद करने से आपका मन खुश रहेगा विद्यार्थों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा जुलेरी का कारोबार कर रहे लोगों का काम अच्छा चलेगा आर्थिक इस्तिति मजबूत रहेगी आपका अच्छा स्वास्ते बदलते मौसम में बीमारियों से लड़ने में मदद करेगा आज आप गाड़ी चलाना सीख सकते हैं आज के लिए आपका लखी कलर है महरून और लखी नंबर है पांच तुला राशी वालों आज आपका दिन जीवन में नई उमंग लाएगा बेकरी का काम कर रहे लोगों को आज अच्छा मुनाफ़ा होगा अपनों के प्रतियाप का प्रेम बढ़ेगा समाज सेवा के छेट से जुड़े लोग आज फंड एक अतित कर सकते हैं आज आपको कुछ नए अनुभाव मिलेंगे परिवार में शान्ति का महौल बना रहेगा इस राश्ची की महिलाएं अपने घर पर किठी पाटिया और्टनाइस कर सकती हैं और अपने दोस्तों को अपने हाथों से बना टेस्टी खाना खिला सकती हैं आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी डबर है टीन वरिश्चिक राशी वालों आज आपका दिन शान्दार रहेगा आपके किसी निर्णे में परिवार जन आपका सपोर्ट करेंगे काम सफल होगा आज नए कारिया और व्यासाय को करने के लिए आप उत्सुक रहेंगे आज आपका स्वास्तिय अच्छा रहेगा आज मार्केट कुछ मार्केट से कुछ सामान खरी सकते हैं विग्जान जगत से जुड़े लोग आज सम्मान प्राप करेंगे आज कोई नई स्किल सीख सकते हैं जिसका आपको भविश्य में लाब मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नमबर है सेवन धन और आशेवालों आज आप उर्जा से भरे रहने वाले हैं आफिस के जरुवी पेपर्स के सिलसले में आफिस के दोस्त घरा सकते हैं आज आपके जीवन में बड़ी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार के माहौल में खुशी आएंगी सामाजी के ख्षेतर में आपका मांसमान बढ़ेगा व्यापार के ख्षेतर में सहयोग्यों का सहयोग मिलेगा जिससे आपको लाब होगा फालतू के कामों में अपना समय नगावाएं आज के लिए आपका लकी कलर है सकाई ब्लू और लकी नमबर है तीन मतर राशेवालों आज आपका दिन शानदार रहने वाला है प्रापर्टी डीलर्स की आज कोई बड़ी डील फाइनल हो जाएगी बास का दिया टार्गेट आज समय से पूरा कर लेंगे जिससे आपके बास आपके खुश होंगे विद्यार्थी अपने करियर का चुनाओ करने में सफल रहेंगे लव मेट्स आज शॉपिंग पर जाएंगे जिससे उनको बहुत खुशी मिलेगी आज योग और मेडिटेशन सेंटर शुरू करने के लिए दिन अच्छा है आज के लिए आपका लखी कलर है सैफराउन और लखी नमबर है दो कुम भराशी वालों आज आपका दिन लाफदायक रहने वाला है दोस्तों के साथ ट्रिप पर जाने का प्लान बनाएंगे आज आप परिवार के कारिक्रम में शामिल होंगे जहां आपके मुलाकात खास रिष्टेदारों से होगी आपके दामपत जीवन में सवहार्थ बना रहेगा जो वर्किंग पैरेंट्स है वो अपने बिजी शेडूल से थोड़ा समय अपने बच्चों के लिए निकाले बच्चे अपने कुछ परसनल बातें डिसकस कर सकते हैं शिक्षक अपने छात्रों को टॉपिक समझाने में सफल होंगे आज आपकी कड़ी मेहनत से आपको भविष्य में अच्छे परणाम हासिल होंगे आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नंबर है पांच मीन राशिवालों आज आपका दिन कॉन्फिडेंस के साथ शुरू होगा नव विवाहे दंपत्य को धार्मे के स्थल पर जाने का मौका मिलेगा टाइफाइट की समस्या को आज किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएंगे आपके कामकेपती मेहनत को देखकर आपके कलीग आपसे कुछ सीखने की कोशिश करेंगे विद्याती आज किसी टॉपिक को समझदे के लिए उस्सुख होंगे आज आप अपनी मन पसंद जगे पर घूमने जा सकते हैं आज के लिए आपका लखी कलर है वाइट और लखी नमबर है आठ और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज सिर्फ पर टूपी या पगड़ी पहने और जिनकी आज मेरी जनिवरसरी है वो आज बुजर्गों से आशिरवाद लें तो साल भर सुख और सौभाग बढ़ता ही रहेगा और ये अब चलते हैं अंकों की रहसमाई दुनिया में मुलांक एक वालों आज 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 की रुचिपूल नावल पढ़ने में हो सकती है मन में उमंग बनी रहेगी मुलांक दो आज व्यापार में सब को अच्छा मुनाफ़ा होगा पिछले दिनों के नुकसान से आपको रहत मिलेगी मुलांक तीन कॉम्पिटीशन के तैयारी कर रहे चात्रों की मेहनत रंग लाएगी खुशी का माहल बना रहेगा मुलांक चार स्ट्रस को कम करने के लिए आप कुछ नए तरीके अपनाएंगे आपको लाप मिलेगा मुलांक पांच आज आप की मुलाकाद किसी पुराने मित्र से होगी जिससे आपको बहुत खुशी होगी मुलांक च्छे आज आपको किसी बुज़र की सहायता करने का मौका मिलेगा मुलांक साथ आज आज आप कोई नई रेसिपी कुकिंग क्लासे से सीख सकती है मुलांक आज आज आप अपने बच्छों के साथ शॉपिंग करने जाएंगे बच्छों में उत्साह बना रहेगा मुलांक नौ अपने लक्ष को पाने के लिए आज आज आप कड़ी मेहनत करेंगे आपको सफलता अवश्य मिलेगी और अब चर्चा वासुशासर के वासुशासर में ऐज हम बात करेंगे विभिन रंगों की चीज़ों को सही दिशा में रखने के बारे में किस रंग की वस्तों को किस दिशा में रखना चाहिए और उनका क्या प्रभाव हुँता है ये मैं आपको बताऊँगा पर दाल आप घर के साउथ वेस्ट कॉर्णर पर एक्जेंपल आप धर के साउथ वेस्ट काउडनर पर नहीं रखेंगे दो हीचे ंगा और जाँड़ के साउफ वेस्ट काउडनर में र Süd पर खेंगे पीले रंग की चीजों और भिर लोगों को तक्लीफ кноп प्रइस बीट किय और पाचन क्रिया अच्छे से होती है लिहाजा पीले रंग से संब्दे चीजों को नईरियत त्यकों यानि दक्षल पर्चम दिशा में ही रखना चाहिए वासु शास्तर में कल हम बात करेंगे लाल रंग की चीजों के बारे और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज चुकल पक्ष की नौमी तिथी और सोंबार का दिन है नौमी तिथी आज वह आठ बच कर 27 मिनट तक रहेगी उसके बाद दशमी तिथी लग जाएगी आज दो पहर पहले 11 बच कर 28 मिनट तक प्रीती योग रहेगा उसके बाद आईशमान योग लग जाएगा प्रीती बाह में किसी प्रकार की परिशानी चल रही हो या फिर आपको किसी के साथ अपना प्रेम का रिष्टा आगे बढ़ाना हो तो आज का दिन बहुत ही अच्छा है साथ ही साथ इस योग में किये गये कारे से मान सम्मान की प्राप्ती भी होती है साथ ही आज रात 8.06 मिनट तक मूल नक्षतर रहेगा आकाश मंडल में इस्ति 27 नक्षतरों में से मूल उनीसवा नक्षतर है मूल का अर्थ होता है केंद्रिय बिंद या जड़ इसके अनुसार एक साथ बंधी हुई कुछ पौधों की ज़़ों को मूल नक्षतर का प्रती चन माना जाता है ये नक्षतर बहुत से रहस्यों, गुप्त विद्याओं तथा अदर्शे शक्तियों के साथ जुड़ा रहता है इस नक्षतर की एक खास्यत ये भी है कि जिस प्रकार किसी पेल को काड़ देने के बाद भी वो अपनी ज़़ों के माध्यन से अपने शरीर को पुना प्राप कर लेता है उ अपने पुनर निर्मान में बारंबार पुनर निर्मान में सफल होते हैं साथ ही आपको बता दूँ के मूल लक्षतर का पेल साल है जो किसी मिश्व भगवान को बहुत ही प्रिय है अतहा आज के दिन मूल लक्षतर के दौरान साल के पेल की पूजा करना प्राही लाबकारी होगा خاص कर उन लोगों के लिए जिनका जन्म मूल लक्षत्र में हुआ है, अगर मूल लक्षत्र के जात्कों की बात की जाए तो ये लोग आम तोर पर अपने लक्ष के अपुर्दिक के उड़्ित होते हैं, यह कठिन से कठिन लक्ष को प्राप्त करने के लिए तब तक प्रयास करते रहते हैं जब तक कि अपने लक्ष को प्राप्त न कर ले तो ये थी प्रीत योग और मूल लक्षत्र की चर्चा और अब बात करेंगे दशावतार व्रत की भादरपद शुक्ल पक्ष की दश्मीतिति को दशावतार व जाता है सबस्के पहले विश्यू जी के दस अवतारों के बारे में जान लेते हैं कि कहा जाता है कि जब मानव अन्याय और अधर्म के दलदल में खो जाता है तब भगवान विश्यू से सही राष्टा दिखाने के लिए अवतार ग्रहन करते हैं श्रीमत भगवत गीता में भगवान उकिश्यू ने कहा है यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर भवती भारता अभ्युत्स्थानम अधर्मस्य टदातमानं सुझामिह परित्रानाय चे साधूनम विनाशाय चे दुष्कताम धर्म संस्थापन अर्थाय संभवामी यूगे यूगे अर्था जब जब की धर्म की हानी और अधर्म का उत्थान हो जाता है तब तब सज्जनों के परित्राण यानि पूरी तरह से रक्षा और दुष्टों के विनाश के लिए विभिन यूगों में माया का आश्या लेकर रुपन होता हूँ जब जब होए धर्म का हानी बाढ़ ही असुर अधम अभिमानी तब तब प्रभु धर्मनुज सरीरा हरही सज्जन के पीरा तब तब प्रभु मनुष्य का शरीर लेकर सज्जनों की पीरा का हरर करते है शी हरी के उन दस अवतारों के राम को चिस्टरकार है मत्य, कूर्म, वाराह, नरसिंग, वामन, परशुराम, राम, क्रश्न, बुद्ध और भविश्य बेकल की पहले तीन अवतार यानि मत्य, कूर्म और वाराह, प्रथम महा युग यानि सक्ट युग में अवतरित हुए नरसिंग, वामन, परशुराम और राम, दूसरे अर्थात त्रेता युग में अवतरित हुए कुझ्ण और बुध्ध दौपर यूग में अव्तरित हुए इस समय चल ला है कल यूग और कल यूग में भागवत पुरान की भवर विश्वानी के अधार पर इस यूग के अंत में कल के अवतार होगा इससे अन्याय और अनाचार का अंत होगा और न्याय का शासन होगा जिससे सक्टियोग की फिर से स्थापना होगी आज के दिन भगवान शी विश्ण के इन ही दशावतारों की पूजा का उधान है आज के दिन पूरी शद्धा और भक्ति भाव से विश्णु जी का पूजन करके उनकी शर्वर लेने से अवश्च ही जीवन के सभी पापों से मुक्ति पाकर मौक्ष के प्राप्ति होती है तो ये थी आज दशावतार व्रद की चर्चा और अब बात करेंगे आज की ये जाने वाले उपायों की हैं अगर आप अपने धन में व्रद्धी करना चाहते हैं तो आज सुबह नहाद होकर आपको अ तंग के कपड़े में लपेट कर अपनी तिजोरी या जिस जगह भी आप धन रखते हैं वहां पर सभाल कर रखना चाहिए साथ ही विश्व सहत्र नाम का जतना संभव हो पाठ करें वरना ऑनलाइन सुन लिजे आज के दिन ऐसा करने से आपको धर में बढ़ोतरी ही बढ़ो शंक रखा है तो भी आज के दिन विश्व जी के साथ साथ उसकी पूजा भी अवश्य करें इसके लिए आज सुबह स्नान आज के बाद साफ कपड़े पहन कर एक पात्र में शंक रखकर उस पर दूद की धारा अर्पित करें फिर उस पर जल चढ़ा कर साफ कपड़े से पो दिंक टेश्वर मंदिर के ओन लाइन दर्शन भी करें तो और भी अनन्द हो जाएगा आज के दिन शंक की स्थापना करने से और मंदिर के दर्शन करने से आपके घर में बरकत बनी रहेगी अगर आप लंबे समय से चलिया रही समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज के दिन आपको तुलसी की मंजरी से शालिक ग्राम का पूजन करना चाहिए साथ ही आपको शीहरी के सरशक्तिशाली महामंत्र ओम नमो भगवते वासु देवाय इसका 108 बार जब करना चाहिए आज ये उपाय करने से आपको अपने हेल्थ इशू से छुटकारा मिलेगा अगर आप नौकरी में परमोशन को लेकर परेशान हैं तो अपनी इस परेशानी से छुटकारा पाने के लिए आज के दिन आपको विश्रु भगवान को पीले रंके कपले भेट करने चा दूर होगी अगर आपकी कोई इच्छा बहुत दिनों से अधूरी पड़ी है तो उसे पूरा करने के लिए आज के दिन एक कीपल का पत्ता लेकर उसे अच्छे से साफ करके उस पर रोली से अपनी इच्छा लेकिए और श्री विश्रु भगवान के चरणों में अर्पित क करिए और मांके विहारी जी के मंदिर के ऑनलाइन दर्शन कीजिए आज के दिन एसा करने से आपकी इच्छा जल्द ही पूरी होगी अगर आप अपने जीवन में पॉस्टिव एनर्जी को बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको दूट, दही, जी, शाहद और शक करने से आपके जीवन में पॉस्टिव एनर्जी बनी रही अगर आप अपने कारियों में सफलता पाना चाहते हैं तो आज के दिन आपको सुबह नहां धोकर विश्व भगवान की पुश्व आदी से पूजा करनी चाहिए, उनके आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन मलतास के पुश्व का भी उपयोग विश्व पूजा में वर्जित माना कैया है इसके अलावा जो दशावतार की कथा ओन लाइन अवश्य सुने आज के दिन ऐसा करने से आपको अपने कारियों में सफलता अवश्य मिलेगी आपके पास दशावतार की पुस्तकों तो से मंतर है ओम केशवाय नमा आज के दिन ऐसा करने से आपको जीवन में खूब तरक्की मिलेगी अगर आपका कोई दोस्त पिछले कुछ दिनों से आर्थिक तंगी से परिशान चल रहा है तो आज के दिन एक एकाक्षी नारियल लेकर उसकी विधिवत पूजा करें और पूज में मदद मिलेगी और आपके दोस्ती का रिष्टा भी मस्बूत होगा अगर आपका बच्चा कुछ दिनों से बीमार चल रहा है तो आज के दिन आपको तुलसी दल से विश्म भरवान की पूजा करनी चाहिए और पूजा के बाद पांच तुलसी के पत्ते लेकर अपने ब और मंदिर में दाल का दान करिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चे की सिहत जल्द ही दुरुस्त हो जाएगी अगर आप अपने दामपत्य संबंधों में मजबूती लाना चाहते हैं मधूरता लाना चाहते हैं तो आज के दिन सुबह स्नान के बाद शीविश्म भग संबंधों में मजबूती आएगी अगर आप अपने परिवार के सुख सौभागे को बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन एक पांच मुखीद द्राक एक साबुत हल्दी गोंती चक्र कोड़ी और गुंजा फल के दाने लेकर एक सौभागी पोटली बनाएगे और इस को शिव विष्णु पूजा के समय भागवान के पास रखें पूजा के बाद इस सौभागे पोटली को उठा कर अपने तीजोरी में या अपने मंदिर में रखने साथ ही आज भागवान के बद्दिन आध्धाम के ऑनलाइन दर्शन करें आज पांच मुखी कोड़ी और गुंजा फल से बनाई हुई सौभागे पोटली को घर में स्थापित करने से और भगवान के दर्शन करने से आपके परिवार में सुख सौभागे बना रहीगा तो ये सारी चर्चा थी आज प्रीतियोग मूल नक्षत्र दशावतार व्रत के बारे में उबीद ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों क्यों कि आज के जमाने में दोस्तों दुश्मन सब्की का जिद्धों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपर्चुन्टी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्म कम करने के लिए आप नए तरीके अपना सकते हैं. C. कुछ नया करने के लिए आप किसी जोजना पर विचार करेंगे. D. धार्मी के छेत्र में आपके रूची बढ़ेगी. परिवार के साथ किसी धार्मी के स्थल पर जाने का विचार बनाएंगे. E. आज आप अपने दोस्तो के साथ आउटडोर गेम खेल सकते हैं. F. विद्यारती आज प्रेटिकल के जरिये नया सीखेंगे जो आगे चल कर काम आएगा. G. पुतीर उद्योग का कारोबार कर रहें लोगों का. काम अच्छा चलेगा. H. आज आज आप कोई पूने का काम करेंगे. आपको बढ़ों का आशिरवाद मिलेगा. I. माताएं अपने बच्चों के लिए आज स्वादिष्ट भोजन बनाएंगे. J. काफी समय से किसी किताब को लिख रहे लेखकों की मिहनत आप सपल होगी. K. धर से दूर रहकर जौब कर रहे लोग आज अपने जीवन साथी से मिलने का सौभाग्य पाएंगे. L. शौफ ओनर्स आज अपनी दूसी ब्रांच ओपन कर सकते हैं. M. काफी समय से चलिया रही स्वास सम्मंदी समस्या से आज आपको छुटका रा मिलेगा. N. वकीनों को किसी पुराने क्लाइंट की वज़े से नए क्लाइंट से जुड़ने का मौका मिलेगा. O. O. चीनी विच्ची का कारोबार कर रहे लोगों के प्रॉडट्ट की अच्छी सेल होगी. P. प्राइवेट केर में काम करने वाले करिमचारियों की सेलरी में इंक्रिमेंट होगा. बहुत समय से परिशान बुज़र्ग आज अपनी सेहत को बेहतर महसूस करेंगे. R. आफिस म काम कर रहे लोगों को अपने काम से आज अच्छा लाग होगा. U. सरकारी रुभाग से जुड़े लोग आज किसी जवरी काम में बैस्त रहेंगे. V. किसी अज़्जान बेक्ति की मदद से आपकी कोई प्रॉबलम सॉल्व हो जाएगी. W. काफी समय से चली आ रही आपकी को हार बना कर रखें. इससे आपको कारे में उनकी सहता मिलती रहेगी. Z. कारे खेसर में आज अपने अधूरे कारें को समय रहते पूरा कर लेंगे. और अब बात आज के तीर्ट की. आज हम आपको कराने जा रहे हैं प्राचीन दशावतार मंदिर के दर्शन. ये मंदिर उत् के दस उरूपों के दर्शन होते हैं. मंदिर के द्वार पर काफी सुन्दर नकाशी की गई है. जिसमें गंगा यमुना सहित कई पौरानिक कथाओं को उकेरा गया है. माना जाता है कि यहां भगवान के दस आवतारों के दर्शन करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है. तो आ कुछ कुछ जान सकते हैं. सामुद्uk शास्थि के अनुसार होटों के रंग से विक्ति के स्वास्त है और उसकी मनवर्तियों की ज्यानकारी मिलती है. इससे विक्ति के रहन सहन के बारे में पता चलता है आपको बता दूं किसी के होटों का रंग गुलाबी होता है तो किसी का पीला सफेद या गहरा लाल होता है आज हम सबसे पहले बात करेंगे गुलाबी रंग के होटों के बारे में गुलाब के जैसे गुलाबी रंग के होट बहुत ही उत्तम माने जाते हैं ऐसे ह मोट वाले लोग हमेशा कुछ रहते हैं, ये सौम में सभाव के होते हैं, इनके विचार बड़ ही पॉस्टिव होते हैं, साथ ये लोग अपने आदर्शों पर चलने वाले और दयालू किस्म के होते हैं, ये दूसरों के साथ हमेशा प्यार और सहयोग बना कर चलते हैं, सामु तक रहेगी उसके बाद दश्मी तिति लग जाएगी जो कि कल सुबह पांच बच कर चोवन मिनिट तक रहेगी दश्मी तिति में कलंबी के शाक का सेवन नहीं करना चाहिए कलंबी एक पत्तेदार सब्जी है जो कि पानी के सुरोट के पास उहती है अतहा आज सुबह आठ कर चोवन मिनिट तक आपको कलंबी के शाक का सेवन अवाइट करना चाहिए इस तरह तिति का समय जान कर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं बाकि आप कुछ भी खाईए पीजिए मौज कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल पढ़ाने कवली दिशा है पूर्व और दक्षल पूर्व और अब सावधान को रोना ओम नमोनी सिंघाए हिरने कश्यप वक्षा स्थल विदारनाई त्रिभोनी व्यापकाई क्रेवी विश विशानों को लोन मूलनाई इस्तंभोत भवाई समस्त दोशाना हर हर विसर विसर पच पच रहना हना कम पाए कम पाए मत मत रींग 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 फट फट ठाठा एहे ही रुद्र आगया पैती स्वाधा और अब वक्त है आज की टिप आप दिए का आज चिल्यू को साथ अनाज डाले सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासल होती रहेंगी और अपना संपर करने के लिए फोन करें 997100226 भाविश्यवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार